तो फाइनली गाइस, जैसा कि आप सभी जानते होंगे, पिछले शुक्रवार यानी कि 8 मार्च को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी बॉलीवुड के सिंघम Ajay devgan की फिल्म Shaitaan, जिसने सिनेमाघरों में 7 दिन पूरे कंप्लीट कर लिए हैं। और दोस्तों फिल्म को रिलीज हुई आज सिनेमाघरों में 8वां दिन चल रहा है, यानी कि फिल्म का आज दूसरा फ्राइडे है। एक हफ्ता पूरी तरह से ये फिल्म सिनेमाघरों में कंप्लीट कर चुकी है। और दोस्तों पहला एक हफ्ता जो Shaitaan के लिए रहा वो वाकई मैं कहूंगा कि बिल्कुल पूरी तरह से सुपरहिट रहा। अपने वीकेंड पर एक शानदार कलेक्शन करने के बाद अभी फिल्म ने अपने वीकेंड के बाद जो कलेक्शन किया है, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, यानी कि बहुत ज़बरदस्त कलेक्शन कर रही है फिल्म Shaitaan. और दोस्तों वाकई ये फिल्म Box Office पर सुपरहिट हो चुकी है। वैसे अगर देखा जाए तो साल 2024 में अगर किसी फिल्म को दिल से पसंद किया गया है, अगर किसी फिल्म को दिल से प्यार मिला है, तो मुझे लगता है कि Shaitaan साल 2024 की पहली फिल्म है। क्योंकि फाइटर फिल्म Box Office पर हिट हुई है, Box Office पर पैसा फिल्म ने कमाया है, लेकिन उतना ज़्यादा प्यार हमें फाइटर फिल्म के देख, लिए देखने को नहीं मिला था जितना कि फिल्म Shaitaan के लिए मिल रहा है। दोस्तों Shaitaan फिल्म ने सिनेमाघरों में 7 दिन पूरे कंप्लीट कर लिए हैं और फिल्म का आज 8वां दिन है, यानी कि फिल्म का दूसरा फ्राइडे है। तो फिलहाल इस वीडियो में हम बात करेंगे Shaitaan फिल्म अपने पहले 7 दिनों में इंडिया के अंदर टोटल कितनी कमाई करने में कामयाब रही, वही फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कितना कलेक्शन हो चुका है और आज अपने 8वें दिन ये फिल्म कितनी कमाई करने वाली है, कौन से शहर में फिल्म का क्या हाल चल रहा है, कितने परसेंट की ऑक्यूपेंसी। क्योंकि दोस्तों आज बॉलीवुड की कई और बड़ी फिल्में सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। सिद्धार्थ मल्होत्रा की योद्धा रिलीज हो चुकी है, अदा शर्मा की बस्तर रिलीज हो चुकी है, लेकिन बावजूद इसके Shaitaan फिल्म की कमाई पर कोई भी फर्क नहीं पड़ा है। तो चलिए बात करते हैं फिल्म के Box Office collection के बारे में। तो दोस्तों बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आप बॉलीवुड के सिंघम Ajay devgan को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ ही साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें फिल्म Shaitaan की तो साल 2024 में Ajay devgan की इस फिल्म का बहुत ज्यादा इंतजार था, लेकिन जब से फिल्म का ट्रेलर रिलीज हुआ था तो फिल्म ने अपनी हाइप बना दी थी और पता चल चुका था कि Shaitaan फिल्म Box Office पर चलेगी। क्योंकि साल 2022 में 18 नवंबर को जब दृश्यम 2 रिलीज हुई थी उसके लिए भी कुछ ऐसा ही क्रेज हमें देखने को मिला था और फिल्म Box Office पर बड़ी ब्लॉकबस्टर साबित हुई थी। वो भी एक छोटे बजट की फिल्म थी और Shaitaan भी एक छोटे बजट की फिल्म है। लेकिन Shaitaan फिल्म ने Box Office पर जिस तरह से अभी तक परफॉर्मेंस दिखाई है वो वाकई काबिले तारीफ है। आपको बताता चलूं मैं कि Shaitaan फिल्म हिंदी लैंग्वेज की एक हॉरर थ्रिलर फिल्म है जिसको डायरेक्ट किया है विकास बहल ने और फिल्म को प्रोड्यूस किया है विकास बहल, ज्योति देशपांडे और Ajay devgan ने। फिल्म में हमें Ajay devgan के साथ ज्योतिका, आर माधवन और जानकी बोदीवाला अहम किरदारों में नजर आए। और दोस्तों फिल्म का जो बजट था वो 80 करोड़ रुपए से भी कम का था। वहीं फिल्म को पूरे वर्ल्ड में लगभग बयालीस सौ स्क्रीनों पर रिलीज किया गया था। लेकिन दोस्तों अभी तक फिल्म ने जो परफॉर्मेंस दिखाई वो तो दिखाई, लेकिन आज आठवां दिन जब बॉलीवुड की और बड़ी फिल्में सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है तो अब फिल्म का कैसा हाल है चलिए ये देखते हैं। तो सबसे पहले मुंबई की बात करते हैं। मुंबई में आज अगर देखा जाए तो बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि मैंने आपसे पहले ही कहा था कि कोई भी फिल्म रिलीज हो जाए, जो Ajay devgan की फिल्म Shaitaan है ये अपनी जगह पे कमाई करती रहेगी, दूसरी फिल्में अपनी जगह पे कमाई करेगी। तो फिल्म के जो शोज है वो आज भी उतने ज़्यादा कम नहीं हुए हैं। मुंबई की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों आज मॉर्निंग में फिल्म की सात परसेंट की ऑक्यूपेंसी है। फिल्म के पास अभी भी यहाँ पे एक हज़ार सत्तर शोज है। दिल्ली एनसीआर में आज आठ परसेंट की मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है और फिल्म को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। फिल्म के पास अभी भी ग्यारह सौ नब्बे शोज है। पुणे के अंदर आज जो मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है दोस्तों वो है लगभग बारह परसेंट की। और मैं कहूंगा कि जिस तरह से पुणे, दिल्ली एनसीआर, मुंबई, बेंगलुरु, हैदराबाद सभी जगहों पर फिल्म को रिस्पांस मिल रहा है वो वाकई काबिल तारीफ है, क्योंकि पुणे के अंदर अभी भी फिल्म के पास तीन सौ पैंसठ शोज है। बेंगलुरु की अगर मैं बात करूं तो आज यहाँ पे मॉर्निंग की पाँच परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास अभी भी दो सौ नब्बे शोज है। हैदराबाद के अंदर आज मॉर्निंग की चार परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, फिल्म के पास एक सौ बहत्तर शोज है। कोलकाता में भी फिल्म को बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है, फिल्म की आज मॉर्निंग से ही सात परसेंट की ऑक्यूपेंसी है और फिल्म के पास दो सौ पचानवे शोज है। अहमदाबाद में भी आज जो मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है वो लगभग चार परसेंट की है, फिल्म के पास अभी भी पाँच सौ पिछहत्तर शोज है अहमदाबाद में। यानी कि अभी सभी शहरों में फिल्म का अगर देखा जाए तो बहुत बढ़िया हाल चल रहा है, मतलब उतनी ज़्यादा गिरावट हमें फिल्म के कलेक्शन में देखने को नहीं मिल रही है आज भी, जबकि फिल्म की बॉलीवुड की और भी बड़ी फिल्में रिलीज हो चुकी है। सूरत की अगर बात करें, चेन्नई की अगर बात करें तो वही रिस्पॉन्स मिल रहा है। चेन्नई में भी आज लगभग चौदह परसेंट की ऑक्यूपेंसी आज अपने आठवें दिन। अगर मैं सूरत की बात करूं तो यहाँ पे तीन परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, जयपुर में दस परसेंट की ऑक्यूपेंसी है, चंडीगढ़ के अंदर सत्रह परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी है, भोपाल की अगर बात करें तो यहाँ पे चार परसेंट की ऑक्यूपेंसी है और लखनऊ में छः परसेंट से ज़्यादा की ऑक्यूपेंसी फिल्म के पास अभी भी लखनऊ में दो सौ पंद्रह शोज है। तो कहने का मतलब यह है कि Shaitaan फिल्म को अभी जो रिस्पांस मिल रहा है वो बाकी काबिल तारीफ मिल रहा है। यानी कि अभी ये फिल्म, इसे देखकर ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि फिल्म Box Office पर अभी और भी लंबी चलने वाली है। और मैंने तो आपसे पहले ही कहा था कि पूरा मार्च ये फिल्म जम के चलेगी सिनेमाघरों में। लेकिन बात करें अभी तक की अगर Box Office collection की, तो दोस्तों मैं आपको याद दिलाता चलूं कि Shaitaan फिल्म ने अपने ओपनिंग डे पर जब ये फिल्म सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी आठ मार्च को, तो अपने पहले ही दिन पंद्रह करोड़ इक्कीस लाख रुपए की इस फिल्म ने नेट ओपनिंग ली थी। फिल्म का जो दूसरे दिन का कलेक्शन था वो उन्नीस करोड़ अट्ठारह लाख रुपए था और तीसरे दिन संडे को फिल्म ने कमाए थे बीस करोड़ चौहत्तर लाख रुपए। और अपने तीन दिनों के वीकेंड पर फिल्म Shaitaan ने पचपन करोड़ तेरह लाख रुपए इंडिया से नेट कमा लिए थे। तो वहीं फिल्म की जो वर्ल्ड वाइड कमाई थी वो अस्सी करोड़ इकतीस लाख रुपए थी।
चौथे दिन फिल्म का अपने वीकेंड के बाद की बात कर रहा हूं, मंडे के दिन फिल्म का कलेक्शन रहा सात करोड़ इक्यासी लाख रुपए। पांचवें दिन फिल्म ने कमाए छह करोड़ सत्तावन लाख रुपए और दोस्तों छठवें दिन फिल्म का कलेक्शन रहा था छह करोड़ सत्ताईस लाख रुपए। और फिल्म ने छह दिनों में ऑफिशियली पिछहत्तर करोड़ अठहत्तर लाख रुपए की कमाई इंडिया से नेट कर ली है। जहां दोस्तों इंडिया के अंदर छह दिनों में पिछहत्तर करोड़ अठहत्तर लाख रुपए नेट हो चुके हैं। वहीं फिल्म का जो इंडिया में ग्रॉस कलेक्शन है वो नब्बे करोड़ इक्कीस लाख रुपए हो चुका है। ओवरसीज से फिल्म ने कमा लिए हैं बीस करोड़ रुपए और कुल मिला के फिल्म की जो पूरे वर्ल्ड में टोटल कमाई है वो एक सौ दस करोड़ इक्कीस लाख रुपए हो चुकी है। उसके बाद आता है सातवां दिन, तो फिल्म का कलेक्शन कम से कम छह करोड़ रुपए का रहा। और दोस्तों आज आठवां दिन है फिल्म का, तो आज भी ये फिल्म साढ़े पांच करोड़ रुपए पूरे इंडिया से कमा रही है। और फिल्म की जो आठ दिनों की टोटल कमाई है वो सतासी करोड़ रुपए, सत्तासी करोड़। दोस्तों आठ दिनों में सतासी करोड़ रुपए फिल्म इंडिया से नेट कर रही है, तो वहीं फिल्म पूरे वर्ल्ड में एक सौ सत्ताईस करोड़ रुपए कर रही है। और दोस्तों वाकई ये फिल्म Box Office पर सुपरहिट हो चुकी है। लेकिन आपको कैसी लगी ये फिल्म कमेंट में जरूर बताइएगा।